हेलो फ्रेंड्स, आज बात करने चल रहे हैं बायोलॉजिकल Nitrogen Fixation की। हम लोग नाइट्रोजन साइकिल पर चर्चा कर चुके हैं और उसमें हमने आपको बताया था कि नाइट्रोजन जो होता है एटमॉस्फेयर में 79% होता है और पौधे इस नाइट्रोजन को अपने दम पर यूज नहीं कर सकते, इसलिए इसका जो कि एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन है गैसियस फॉर्म में 79%, इस नाइट्रोजन को अमोनिया में कन्वर्ट करना है। अमोनिया में कन्वर्ट करने के बाद ये नाइट्राइट आयन में कन्वर्ट होता है। नाइट्राइट आयन से फिर ये नाइट्रेट में कन्वर्ट हो जाता है, फिर प्लांट्स इसको यूज करते हैं। यहाँ पर यह जो प्रक्रिया है जिसमें एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को हम अमोनिया में चेंज कर रहे हैं, इस प्रक्रिया को हम Nitrogen Fixation कहते हैं। मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया था कि Nitrogen Fixation की यह प्रक्रिया दो प्रकार की एजेंसीज के द्वारा होता है। इनमें से एक तो नॉन बायोलॉजिकल एजेंसी होती है, इसमें इलेक्ट्रिक थंडरिंग हमने आपको बताया था, इंडस्ट्रियल डिस्चार्ज बताया था, अल्ट्रावायलेट एक्सपोजर बताया था। और दूसरा होता है biological Nitrogen Fixation. Biological Nitrogen Fixation में हमने आपसे बात किया था कि कुछ माइक्रोब्स होते हैं जो कि प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स होते हैं, स्पेशली इनको आप बैक्टीरिया कह सकते हैं या फिर साइनोबैक्टीरिया होते हैं, ब्लू ग्रीन एल्गी। ये Nitrogen Fixation का काम करते हैं। हमने आपको जो ये बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सर्स हैं इनकी दो कैटेगरी बनाई थी, कौन-कौन सी? इसमें से एक हमने आपको बताया था कि जो फ्री लिविंग होते हैं, मिट्टी में पाए जाते हैं, पौधों के जड़ के चारों तरफ मिट्टी में स्थित होते हैं, ये फ्री लिविंग होते हैं। इनमें भी जो free living biological nitrogen fixers हैं ये दो कैटेगरी के हैं, एक एरोबिक और दूसरे एनएरोबिक। हमने चर्चा किया था और आपको बताया था कि फ्री लिविंग एरोबिक जो होते हैं इनके एग्जाम्पल बीजेरिंकिया है और एजोटोबैक्टर नाम के बैक्टीरिया होते हैं। और मिट्टी में फ्री लिविंग में परंतु एनएरोबिक कंडीशन में नाइट्रोजन फिक्स करने वाले कौन होते हैं, तो इनमें रोडोस्पाइरिलम हमने आपको बताया था। इसी प्रकार से सिम्बायोटिक नाइट्रोजन फिक्सर्स के बारे में बात किया था, दो प्रकार की कैटेगरी यहाँ पर भी बताया था हमने आपको। इनमें से एक ऐसे जो कि रूट नोड्यूल का फॉर्मेशन करते हैं और ये पाए जाते हैं लेग्यूमिनस प्लांट्स में, उदाहरण के लिए राइजोबियम। तो मैंने आपको बताया था कि लेग्यूमिनस प्लांट्स में सिम्बायोटिक Nitrogen Fixation करने वाले माइक्रो ऑर्गेनिज्म, और दूसरे हैं जो कि नॉन लेग्यूमिनस प्लांट्स में होते हैं, और एग्जाम्पल हमने आपको फ्रैंकिया बताया था और बताया था कि नॉन लेग्यूमिनस प्लांट जो होता है एलनस, ये उसमें बायोलॉजिकल Nitrogen Fixation करते हैं। <coughs> आज हम चर्चा करने चल रहे हैं कि जो biological Nitrogen Fixation, symbiotic Nitrogen Fixation होता है, ये लेग्यूमिनस प्लांट्स में किस प्रकार होता है, इसी पर हम चर्चा करने चल रहे हैं, इसकी मैकेनिज्म जानेंगे। तो बायोलॉजिकल Nitrogen Fixation, यहाँ पर नाइट्रोजन फिक्स करने वाला जो एजेंट है, जो बैक्टीरिया है, वो कौन है? It is Rhizobium, and this Rhizobium bacteria is present as symbiont in the root nodules of the plants of family, plants of family Leguminosae. इस तरीके से ये लेग्यूमिनस प्लांट्स में उनके रूट नोड्यूल्स में रहते हैं। अब क्वेश्चन ये है कि ये रूट नोड्यूल्स क्या होते हैं। अगर आप चने का पेड़ उखाड़ करके देखें, मटर का पेड़ उखाड़ कर देखें, तो उसकी जड़ों में छोटी-छोटी गांठें होती हैं। When you cut the section of these nodules you will find that spherically, uh, कुछ स्फेरिकल शेप में जो है, ऑलमोस्ट स्फेरिकल शेप में पिंक कलर के कुछ स्पॉट्स दिखाई देंगे उसमें। ये जो पिंक कलर के स्पॉट्स होते हैं, these spots are because of specific pigments known as leg haemoglobin. और ये लेग हीमोग्लोबिन जो पिगमेंट होता है, मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया था कि लेग हीमोग्लोबिन जो है ये ऑक्सीजन स्केवेंजर की तरह काम करता है। अर्थात रूट नोड्यूल्स के अंदर जितना भी फ्री ऑक्सीजन है सबको ट्रैप करके वहाँ पर ऑक्सीजन लेस एटमॉस्फेयर बनाता है। क्योंकि आपको पता है कि Nitrogen Fixation जो है ये एक रिडक्शन प्रोसेस है और इसके लिए एंजाइम यहाँ पर रोल प्ले करता है और इस एंजाइम का नाम होता है नाइट्रोजिनेज एंड नाइट्रेट रिडक्टेज। ये जो नाइट्रोजिनेज एंजाइम होता है ये एक मॉलिब्डोफ्लेवोप्रोटीन होता है और ये हाइड्रोजन को ट्रैप करके, नाइट्रोजन को अपने सरफेस पर बाइंड करके, हाइड्रोजन को ट्रैप करके और अमोनिया का फॉर्मेशन करता है। अभी हम मैकेनिज्म में देखेंगे कि ये होता कैसे है। तो आइए सबसे पहले हम बात कर रहे हैं कि जो राइजोबियम है रूट नोड्यूल का फॉर्मेशन करता कैसे है। आपको पता है कि जब कभी आप रूट का सेक्शन काटें, ट्रांसवर्स सेक्शन आप किसी रूट का काटते हैं, तो आपको पता है कि ये सबसे बाहर की तरफ एपिडर्मिस होती है और इस एपिडर्मिस के साथ लगे हुए ये रूट हेयर्स होते हैं, ये रूट हेयर्स होते हैं और ये एपिडर्मिस है। इस एपिडर्मिस के नीचे कॉर्टेक्स होता है जिसके डिफरेंट रीजन्स होते हैं। ये कॉर्टेक्स होता है, this one. इस प्रकार से ये है epidermis, this one is epidermis and this one is the root hair and this area is of cortex. ये इसका कॉर्टेक्स होता है, this one, right. और मिट्टी में उपस्थित होते हैं ये जर्म्स होते हैं, बैक्टीरिया होते हैं जो कि रूट हेयर के किनारे किनारे कलेक्ट होते हैं यहाँ पर। बाद में क्या होता है कि ये जो रूट हेयर है, अब यहाँ पर हम ऐसे दिखा रहे हैं, ये जो रूट हेयर है ये ऐसे कर्व्ड हो जाता है हुक की तरीके से, ये हुक जैसा स्ट्रक्चर बनाता है, राइट, इस तरह से।
और इधर ये कार्टिकल रीजन है। अब ये जो बैक्टीरिया जो इसके हुक में आ जाते हैं तो ये इन्फेक्शन स्टार्ट करते हैं। बैक्टीरिया इसके अंदर इन्फेक्शन स्टार्ट करते हैं और यहाँ पर एक इस तरीके से लीनियर फैशन में अरेंज होकर ये एक इन्फेक्शन थ्रेड का फॉर्मेशन करते हैं। This one is known as infection thread. ये जर्म्स होते हैं या बैक्टीरिया होते हैं। इस प्रकार से जो रूट हेयर है, जब बैक्टीरिया इसके चारों तरफ इकट्ठा होने लगते हैं तो ये ऐसे अंदर की तरफ कर्व करके क्या बना लेता है, एक हुक जैसा स्ट्रक्चर बनाता है। अब बैक्टीरिया इसमें फंस जाते हैं, फिर इनका इन्फेक्शन यहाँ पर होता है रूट हेयर्स में, और यहाँ से एक ऐसे सीधी लाइन में ये बैक्टीरिया अरेंज हो जाते हैं और इस स्ट्रक्चर को इन्फेक्शन थ्रेड कहा जाता है। ये इन्फेक्शन थ्रेड एपिडर्मल सेल को पेनिट्रेट करता हुआ सीधे कहाँ पहुँचता है, ये सीधे पहुँच जाता है कॉर्टेक्स में, और बस यहीं पर रूट नोड्यूल का फॉर्मेशन स्टार्ट हो जाता है। This one हम इसे बोलेंगे रूट नोड्यूल। इस प्रकार से अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि रूट नोड्यूल का फॉर्मेशन प्लांट रूट में किस पार्ट में होता है, तो आपको यही बताना है कि root nodule is formed in cortex region. कहाँ पर बनता है? कॉर्टेक्स रीजन में बनता है, और स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार से है। तो ये आप देख रहे हैं एपिडर्मिस, ये इसका रूट हेयर है। बैक्टीरिया इनके कांटेक्ट में आते हैं, मिट्टी में होते हैं, और जब ये बैक्टीरिया इसके कांटेक्ट में आते हैं तो ऐसे ये हुक बना लेता है, ऐसे कर्व करके बैक्टीरिया को अपने अंदर समेटने की कोशिश करता है, और फिर ये बैक्टीरिया रूट हेयर्स के थ्रू इंटर करके इन्फेक्शन थ्रेड का फॉर्मेशन करते हैं, और ये इन्फेक्शन थ्रेड प्रोग्रेस करता है आगे अंदर की तरफ तक, और जाकर कॉर्टेक्स में ये बैक्टीरिया इकट्ठा होने लगते हैं, और बस यहीं पर नोड्यूल का फॉर्मेशन होता है। जब एक बार नोड्यूल बन जाता है तो बैक्टीरिया यहाँ पर सिम्बायोटिक रूप में रहते हैं। सिम्बायोसिस का मतलब हम आपको पहले भी बता चुके हैं कि सिम्बायोसिस में दो ऑर्गेनिज्म का म्यूचुअल बेनिफिशियल रिलेशनशिप होता है। यहाँ पर दोनों ऑर्गेनिज्म एक दूसरे से क्या करते हैं, दोनों ऑर्गेनिज्म एक दूसरे से बेनिफिट अर्जित करते हैं। तो यहाँ पर बैक्टीरिया को लाभ ये होता है कि उसको यहाँ पर शेल्टर मिल जाता है पौधे की बॉडी में, और यहाँ बना बनाया भोजन ये प्राप्त करता है। बदले में बैक्टीरिया से प्लांट को क्या लाभ होता है, तो ये उसके लिए नाइट्रोजन फिक्स करता है। तो इस तरीके से ये पारस्परिक लाभ का संबंध है, प्लस प्लस इंटरेक्शन है, जिसमें दोनों पार्टनर को यहाँ पर फायदा होता है। तो ये एक प्रकार से म्यूचुअली बेनिफिशियल रिलेशनशिप होता है, जिसको हम बात करते हैं सिम्बायोसिस। तो इस तरीके से आप देख पा रहे हैं यहाँ पर कि ये बैक्टीरिया इन्फेक्शन थ्रेड बनाकर कॉर्टेक्स में पहुँचते हैं। Whenever the question will be asked where the root nodule formed in which part of the root, तो आप बताएँगे it appears in cortex. हमेशा ध्यान रहे कि कॉर्टिकल सेल्स में चूंकि गैप होता है सेल्स के बीच में, तो यहाँ पर बैक्टीरिया को एकोमोडेट करने की पर्याप्त गुंजाइश होती है और यहीं पर रूट नोड्यूल का फॉर्मेशन होता है।
इस प्रकार से आपने देखा कि रूट नोड्यूल का फॉर्मेशन यहाँ हो गया। रूट नोड्यूल में बैक्टीरिया और प्लांट के एफर्ट से यहाँ पर एक पिगमेंट का निर्माण होता है और इस पिगमेंट को हम लेग हीमोग्लोबिन कहते हैं। When you cut the transverse section, you will find here the pinkish spots that contains the pigment known as leghemoglobin. ये जो लेग हीमोग्लोबिन होता है, इस बात को आप नोट कर लेंगे कि in root nodules, in root nodule the pigment leghemoglobin is formed. Leghemoglobin is formed that binds the available oxygen here and acts as oxygen scavenger, makes oxygen free atmosphere. यहां पर रिडक्टिव एटमॉस्फेयर बनता है। Inside root nodules. इस प्रकार से रूट नोड्यूल्स में लेग हीमोग्लोबिन का निर्माण होता है बैक्टीरिया की मदद से, और यह लेग हीमोग्लोबिन यहाँ पर ऑक्सीजन को बाइंड करके ऑक्सीजन स्कैवेंजर की तरह से ये रोल प्ले करता है। और अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि रूट नोड्यूल का फॉर्मेशन होता कहाँ पर, तो आप बताएंगे कि ये रूट में कॉर्टेक्स रीजन में रूट नोड्यूल का फॉर्मेशन होता है। अब बैक्टीरिया इसके अंदर है और Nitrogen Fixation किस प्रकार होगा, हम उसकी मैकेनिज्म पर आ रहे हैं। फिलहाल इतना आप नोट कर लीजिए जो भी लिखा है बोर्ड पर, जल्दी से इसे कंप्लीट करिए, हम आगे बढ़ें। लिख लीजिए, मिटा देंगे इसको। हो गया होगा कंप्लीट। चलिए अब बात करते हैं कि Nitrogen Fixation होता कैसे है। अभी मैंने आपको बताया कि Nitrogen Fixation के लिए एक एंजाइम की जरूरत है। एंजाइम का नाम है नाइट्रोजिनेज।
एंजाइम है नाइट्रोजिनेज। ये जो एंजाइम है ये बैक्टीरिया के शरीर के अंदर होता है, प्लांट में नहीं होता, ध्यान रखेंगे। अगर प्लांट में होता तो अपने दम पर वो Nitrogen Fixation कर सकता था, फिर उसको बैक्टीरिया की जरूरत ही क्या थी। तो इस प्रकार से एंजाइम नाइट्रोजिनेज जो होता है, इसका जो मेटल एक्टिवेटर है, metal activator it is molybdenum. यहां पर मेटल एक्टिवेटर मॉलिब्डेनम होता है, राइट। इसीलिए इस एंजाइम को हम मॉलिब्डोफ्लेवोप्रोटीन कहते हैं। एंजाइम क्या होता है ये? एंजाइम is मॉलिब्डोफ्लेवोप्रोटीन, मॉलिब्डोफ्लेवोप्रोटीन ये होता है, मॉलिब्डोफ्लेवोप्रोटीन होता है। इसको हम फ्लेवोप्रोटीन क्यों कह रहे हैं? इसलिए कह रहे हैं क्योंकि यहां पर F A D H two इसका को एंजाइम होता है, flavin adenine dinucleotide F A D, ये इसका को एंजाइम कंपोनेंट होता है, इसीलिए इस एंजाइम को मॉलिब्डोफ्लेवो, मॉलिब्डो किस लिए कह रहे हैं? क्योंकि मॉलिब्डेनम मेटल एक्टिवेटर है और इसमें हाइड्रोजन सप्लायर के रूप में जो है एफ ए डी होता है, राइट। इस तरीके से इसको हम मॉलिब्डोफ्लेवोप्रोटीन कहते हैं। रिएक्शन कुछ इस प्रकार होता है, मॉलिक्यूलर नाइट्रोजन को हम ले लेते हैं, इसमें eight H plus eight electron होते हैं, आठ इलेक्ट्रॉन यहां पर यूज होंगे, आठ प्रोटॉन यूज होते हैं और इसमें सोलह एटीपी मॉलिक्यूल यूज होते हैं। इस प्रकार से आपको प्राप्त होता है टू एन एच थ्री, दो इसमें अमोनिया प्राप्त हो जाते हैं, हाइड्रोजन रिलीज होती है, प्लस इसमें सोलह एडेनोसिन डाईफॉस्फेट प्लस सोलह इनऑर्गेनिक फॉस्फेट होते हैं। इस तरह से यहाँ पर एडिनोसिन ट्राईफॉस्फेट मॉलिक्यूल स्प्लिट करता है और जो एनर्जी होती है वो एटीपी सप्लाई करता है। ध्यान रहे कि Nitrogen Fixation की प्रक्रिया में एडिनोसिन ट्राईफॉस्फेट यहाँ पर एक एनर्जी सप्लायर के रूप में काम कर रहा है। एडिनोसिन ट्राईफॉस्फेट, इस पर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि एक मॉलिक्यूलर नाइट्रोजन के एटमॉस्फेरिक रूप से फिक्स होने से, बायोलॉजिकली फिक्स होने से कितने एटीपी खर्च होते हैं। तो आपको मालूम है कि एक मॉलिक्यूलर नाइट्रोजन का मतलब एन टू, ये है, और N2 अगर यहाँ पर यूज हो रहा है तो दो अमोनिया बनेंगे, और इस आधार पर एक अमोनिया के हिस्से में आठ एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट का खर्च बैठता है। तो कुल मिलाकर चूंकि दो अमोनिया बन रहे हैं या दो नाइट्रोजन एटम यूज हो रहे हैं तो 16 एटीपी यहाँ पर खर्च होता है। एक अमोनिया बनने पर आठ एटीपी की रिक्वायरमेंट है, चूँकि एक अमोनिया बनता नहीं है, दो अमोनिया बनेगा एक नाइट्रोजन मॉलिक्यूल से, तो ऐसी कंडीशन में 16 एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट का खर्च होता है यहाँ पर। इस तरीके से ये एक एक्सपेंसिव प्रोसेस होता है Nitrogen Fixation, जहाँ पर एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट को यूज किया जा रहा है। रिएक्शन आपके सामने है, इसको आप मेंशन कर लें, नोट कर लें इसे। तो इस तरह से आप देख रहे हैं कि आठ हाइड्रोजन आठ इलेक्ट्रॉन से रिएक्ट करके मॉलिकुलर हाइड्रोजन में चेंज हो जाते हैं। इनमें से एक मॉलिकुलर हाइड्रोजन तो निकल गया, दो हाइड्रोजन बचे, छः हाइड्रोजन, तो ये छः हाइड्रोजन दो नाइट्रोजन के हिस्से में हो जाते हैं, तो दो अमोनिया का फॉर्मेशन हो जाता है। रिएक्शन आपके सामने है। अब अगर हम देखें कि ये एंजाइम कैसे इसको फिक्स कराता है नाइट्रोजन को, तो उसे ज़रा हम यहाँ पर ध्यान दें। ये जो एंजाइम होता है इसके पास दो नाइट्रोजन को बाइंड करने का साइट होता है, ऐसे ये एंजाइम होता है। ई स्टैंड्स फॉर एंजाइम। यहाँ पर एक मॉलिक्यूल नाइट्रोजन का ये फिक्स हो जाता है, दूसरा ये, क्या कहते हैं इसको, इसे हम नाइट्रोजन एटम कहेंगे। इस नाइट्रोजन एटम के साथ हाइड्रोजन का एडिशन होता है और हाइड्रोजन सप्लायर यहाँ पर F A D H two होता है। ये एफ ए डी में कन्वर्ट हो जाता है और हाइड्रोजन इसको दे देता है। इस प्रकार से अगर हम देखें तो एक नाइट्रोजन के साथ दो हाइड्रोजन एटम यहाँ पर यूज हो गया, एक नाइट्रोजन यहाँ पर इसके साथ हाइड्रोजन यूज हो गया, एक एक नाइट हाइड्रोजन यूज होता है ऐसे। अगला स्टेप फिर कंटिन्यू रहेगा एंजाइम का। यहाँ पर फिर F A D H two use होता है और आपको एफ ए डी मिल जाएगा। अब दो हाइड्रोजन यूज हो जाएंगे, नाइट्रोजन को यहाँ पर बाइंड कर लेंगे। यहाँ पर अगला स्टेप फिर वही होता है, F A D H two यहाँ पर फिर यूज होगा, ये एफ ए डी में कन्वर्ट हो जाएगा। इस प्रकार से एंजाइम यहाँ पर अलग हो जाएगा। अभी ये नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन के साथ तीन तीन हाइड्रोजन जुड़ गए, ये एंजाइम है। थोड़ी देर बाद एंजाइम अलग हो जाता है और दो मॉलिक्यूल अमोनिया के यहाँ पर फ्री हो जाते हैं और एंजाइम जो होता है वो अलग हो जाता है।
इस तरह से इसमें एंजाइम फ्री हो गया। ये रिएक्शन आप देख पा रहे हैं यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप। एंजाइम का ये एपोजाइम एंजाइम पार्ट है, एफएडी इसकी मदद करता है। नाइट्रोजन पहले मॉलिक्यूलर नाइट्रोजन इस पर आके जुड़ जाएगा, क्योंकि एंजाइम के पास बाइंडिंग साइट होता है नाइट्रोजन एटम के लिए, दो बाइंडिंग साइट होता है, तो दोनों नाइट्रोजन अपनी जगह यहाँ पर ले लेते हैं। इस प्रकार ये बाइंड करेंगे। F A D H two यहाँ पर हाइड्रोजन इसको सप्लाई करेगा, पहले एक हाइड्रोजन जुड़ेगा, फिर दूसरा हाइड्रोजन, फिर तीसरा हाइड्रोजन, और इस प्रकार से दो मॉलिक्यूल अमोनिया के बनकर अलग हो जाते हैं और एंजाइम सेपरेट हो जाता है। यहाँ पर ई का मतलब एंजाइम और इस एंजाइम को हम नाइट्रोजिनेज कह रहे हैं, राइट। समझ में आ गया होगा कि इस प्रकार से बायोलॉजिकल Nitrogen Fixation की ये प्रक्रिया होती है और इसमें एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट का कितना खर्च है, कितना क्या यूज हो रहा है, ये सारी चीज़ें हमने इस डायग्राम में एक्सप्लेन कर दिया है। आप इसको बना लीजिए, मेंशन कर लीजिए इसको जल्दी से। It is the process of biological Nitrogen Fixation. कितने सवाल बनेंगे यहाँ पर? एंजाइम के बारे में पूछेंगे, कौन मेटल एक्टिवेटर होता है, मॉलिब्डेनम होता है। कौन यहाँ पर को एंजाइम पार्ट है, F A D H two है। रिएक्शन में एक नाइट्रोजन फिक्स होने पर कितने एटीपी खर्च होते हैं, तो 8 एटीपी खर्च होते हैं। दो नाइट्रोजन यूज होने पर 16 एटीपी खर्च होता है, दो अमोनिया बन जाता है। प्रक्रिया किस प्रकार होती है आपके सामने है। हाइड्रोजन डोनर कौन है, F A D H two है। इस प्रकार से नाइट्रोजन को अमोनिया में कन्वर्ट कर लिया जाता है। चूंकि यहाँ पर हाइड्रोजन का अटैचमेंट हो रहा है, किसके साथ अटैचमेंट हो रहा है, नाइट्रोजन के साथ, इसलिए हम इस प्रक्रिया को क्या बोलते हैं कि Nitrogen Fixation की यह जो प्रक्रिया है ये रिडक्टिव प्रोसेस होती है। यहाँ पर रिडक्शन हो रहा होता है किसका, नाइट्रोजन का। नोट कर लीजिए सारा। उम्मीद है कि आपको ये समझ में आ गया होगा Nitrogen Fixation. कुल मिलाकर रिजल्ट क्या मिला, रिजल्ट ये मिला कि हमको अमोनिया प्राप्त हो गया, और जब अमोनिया प्राप्त हो गया तो इसका ये मतलब हो गया कि नाइट्रोजन का फिक्सेशन हो गया, राइट। अब जो अमोनिया यहाँ पर बनता है नाइट्रोजन फिक्स हो जाने के बाद, इस अमोनिया का स्कोप क्या है, अगली चर्चा हम इसी पर करेंगे कि जो अमोनिया यहाँ पर बन गया है इसका स्कोप क्या है और प्लांट के किस काम आता है ये जो अमोनिया है जो बनता है यहाँ पर। इसको नोट कर लीजिए, फिर बताएं आगे, मिटा देंगे इसे अभी। जस्ट ए मिनट, मैं आया अभी।
यस, चलिए और इसके आगे की बात करते हैं। अब जो अमोनिया यहाँ पर बन गया है इसका यूज क्या है, what is the fate of this ammonia. हमने Nitrogen Fixation की बात कर लिया है और Nitrogen Fixation में हमने आपको बताया कि नाइट्रोजन जो है वो अमोनिया में कन्वर्ट हो गया है। जो अमोनिया यहाँ पर अभी बनी है, अब क्वेश्चन ये है कि इसका स्कोप क्या है, what is the use of this ammonia in plant. आपको पता है कि अमोनिया जो होता है ये इसका पहले प्रोटोनेशन होगा, बनने के बाद अमोनिया जो है ये अभी मिट्टी में ही है। आपको मालूम है कि अमोनिया को प्लांट्स डायरेक्ट नहीं ले सकते, इसलिए ये अभी मिट्टी में है। Nitrogen Fixation कहाँ हुआ है? मिट्टी में हुआ, बैक्टीरिया ने किया। कैसे? नाइट्रोजन को यूज करके। अब ये किसमें आ गया? प्लांट की बॉडी में, लेकिन किस फॉर्म में आ गया? अमोनियम आयन के फॉर्म में आ गया है। वो कैसे? क्योंकि इसका प्रोटोनेशन होता है। तो अमोनिया जो होता है इसका प्रोटोनेशन होता है। तो इस पॉइंट को मेंशन करेंगे, यहां पर लिखेंगे the protonation, protonation of ammonia takes place in plant, takes place in plants. पौधों में इस अमोनिया का प्रोटोनेशन होता है। Do you know what you mean by protonation? Protonation का मतलब हाइड्रोजन का एडिशन होता है, प्रोटॉन ऐड होता है इसमें। एन एच थ्री में दो एन एच थ्री में टू एच प्लस यूज होंगे और इस तरह से two N H four plus ions यहाँ पर प्राप्त हो जाएंगे। ये अमोनियम आयन होते हैं। यूज अमोनिया का डायरेक्ट नहीं होता, यूज होता है अमोनियम आयन का। अब ये जो अमोनियम आयन है इसका इस्तेमाल होता है एमिनो एसिड जनरेट करने में। कौन सा एमिनो एसिड? ग्लूटामिक एसिड का फॉर्मेशन होता है इस एमिनो ग्रुप का इस्तेमाल करके। आपको पता है रेस्पिरेशन में पढ़ेंगे कि क्रेब्स साइकिल में एक मॉलिक्यूल बनता है जिसको अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड कहते हैं। ये एक इंटरमीडिएट प्रोडक्ट होता है क्रेब्स साइकिल के दौरान। क्या कहते हैं उसको? अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड कहते हैं इसको। तो यहां पर ये जो अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड है, ये जो एन एच फोर प्लस है, यहाँ पर प्रोटॉन इसको, ये अमोनियम आयन इसको ये डोनेट करता है और ये चेंज हो जाता है किसमें, ग्लूटामिक एसिड में चेंज हो जाता है। तो सबसे पहला स्टेप नाइट्रोजन के यूज का यही है कि यहाँ पर एमिनो ग्रुप को अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड ले लेता है और ये चेंज हो जाता है किसमें, ग्लूटामिक एसिड में ये कन्वर्ट हो जाता है। ध्यान रहे कि ये जो ग्लूटामिक एसिड है ये एक मदर एमिनो एसिड की तरह से काम करता है। This glutamic acid acts as mother amino acid, mother to other amino acids. ये अन्य एमिनो एसिड्स के लिए मदर की तरह से यूज होता है। मतलब क्या है कि ग्लूटामिक एसिड से बाकी अन्य का निर्माण होता है। बात समझ गए। एंजाइम यहाँ पर जो लग रहा है वो ग्लूटामेट डिहाइड्रोजिनेज है। इस स्टेप पर जो एंजाइम यहाँ पर हम ई से इसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं और एंजाइम जो ई है, ई का नाम है ग्लूटामेट डिहाइड्रोजिनेज और यहां पर यूज होता है कौन, NADPH2, इसका इस्तेमाल होता है। NADPH2 use होगा, ग्लूटामेट डिहाइड्रोजिनेज का ये कोएंजाइम कंपोनेंट होता है और इस प्रकार से alpha ketoglutaric acid ammonium ion से रिएक्ट करके किस में कन्वर्ट हो गया, ग्लूटामिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। आप कहेंगे ग्लूटामिक एसिड को हम मदर एमिनो एसिड क्यों कहते हैं, क्योंकि इसी से बाकी अन्य एमिनो एसिड्स का निर्माण होता है प्लांट की बॉडी में by the process of de, uh, transamination reaction. यानी कि जो ग्लूटामिक एसिड होता है इसका एन एच टू ग्रुप किसी दूसरे कार्बोक्सिलिक एसिड को ट्रांसफर हो जाता है और वो नए एमिनो एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। इस प्रक्रिया को हम ट्रांस एमिनेशन रिएक्शन कहते हैं। इस पॉइंट को आप अगले स्टेप में मेंशन करेंगे कि जो ग्लूटामिक एसिड होता है, glutamic acid is used as amino group donor to other carboxylic acid compounds, fatty acid आप कह लीजिए, other fatty acids to synthesize other amino acids. अन्य एमिनो एसिड्स का यहाँ पर निर्माण होता है, इसीलिए हम ग्लूटामिक एसिड को मदर एमिनो एसिड कहते हैं। इस प्रकार मान लो जैसे फैटी एसिड ए है, इसके साथ हाइड्रोजन है ए, ये क्या नाम है, ये फैटी एसिड है ए। अब इस पर जो ग्लूटामिक एसिड है ये इसको ए एन एच टू में चेंज कर देगा, अर्थात एमिनो ग्रुप इसको डोनेट कर देगा और स्वयं ग्लूटारिक एसिड में चेंज हो जाएगा। इस प्रकार से ट्रांसफर हुआ है N H two group. The transfer of N H two group from one molecule to other is known as transamination reaction. तो इस प्रकार से प्लांट्स में ट्रांस एमिनेशन रिएक्शंस चलते रहते हैं और एन एच टू ग्रुप का ट्रांसफर करने वाला जो मदर एमिनो एसिड होता है वो कौन है? वो ग्लूटामिक एसिड होता है। और इस प्रकार एन एच टू ग्रुप एक से दूसरे में ट्रांसफर करके नए नए एमिनो एसिड्स प्लांट्स में बनाए जाते हैं। आपको अच्छी तरह से पता है कि ये प्लांट एमिनो एसिड्स जो होते हैं ये यूज हो जाते हैं प्रोटीन के निर्माण में, जिसे हम आपको पढ़ा चुके हैं प्रोटीन सिंथेसिस में, राइट। इसके अलावा कुछ बायोमोलिक्यूल्स यहाँ पर ऐसे बनते हैं जो कि नाइट्रोजन रिजर्व के रूप में इस्तेमाल होते हैं, जो नाइट्रोजन रिच होते हैं। बेसिकली ये एमाइड्स होते हैं और ख़ास करके दो एमाइड्स मेंशन किए गए हैं यहाँ पर कि अतिरिक्त मात्रा में जो नाइट्रोजन है वो नाइट्रोजन रिजर्व बायोमोलिक्यूल के रूप में यहाँ पर स्टोर होता है। और ये कौन-कौन से होते हैं हम आपको इनके बारे में बता रहे हैं। यहाँ पर एमाइड्स का भी फॉर्मेशन होता है एज नाइट्रोजन रिजर्व, सरप्लस में जो एन एच टू ग्रुप होता है, excess N H two group is used in building the amides. Excess N H two group used in constructing the amides that act as the nitrogen reserves, nitrogen rich compounds. जरूरत पड़ने पर ये सप्लाई करते हैं। ये जो एमाइड्स होते हैं, पहले आप समझ लीजिए एमाइड होते क्या हैं, जो लोग केमिस्ट्री पढ़े होंगे उनको पता होगा कि जब किसी भी कार्बोक्सिलिक ग्रुप में कार्बोक्सिलिक ग्रुप का जो हाइड्रोक्सिल जो है हाइड्रोक्सिल ग्रुप है उसको रिमूव करके वहाँ एन एच टू ग्रुप जोड़ देते हैं तो वो एमाइड में चेंज हो जाता है। उदाहरण के लिए जैसे हम मान लें कि ये R C double bond O O H, अब ये जो है एक फैटी एसिड है, कार्बोक्सिलिक एसिड है, इसका जो ओ एच ग्रुप है इसको रिप्लेस करके यहाँ पर एक एन एच टू ग्रुप आ जाए, इसको हम एन एच टू ग्रुप से रिप्लेस कर दें, जबकि इसमें एक एन एच टू पहले से जुड़ा हुआ है, तभी तो ये एमिनो एसिड है ना, ये क्या है, एमिनो एसिड है। तो एक एन एच टू तो यहाँ पहले से ही जुड़ा हुआ है और दूसरा N H two carboxylic group का हाइड्रोक्सिल ग्रुप रिमूव करके इस पर एन एच टू आके अटैच हो जाए तो फिर ये एमाइड में चेंज हो जाएगा, हम इसे एमाइड कहेंगे। ये इस तरह से अगर देखें तो ये एमाइड है। इस तरह के दो एमाइड्स यहाँ पर बनते हैं, इनमें से एक एस्पेराजिन है और दूसरा ग्लूटामिन है, ये नोट कर लेंगे आप। दो एमाइड यहाँ पर इस प्रकार से प्लांट्स में बनते हैं। There are the example of two amides.
ये कौन-कौन है एमाइड्स जो प्लांट की बॉडी में बनते हैं? एक तो होता है एस्पेराजिन, दूसरा होता है ग्लूटामिन। ये जो एस्पेराजिन होता है derived from the amino acid aspartate. Amino acid होता है एस्पार्टिक एसिड, इससे एस्पेराजिन का निर्माण होता है। इसका वही यूज, यूज है आगे आप बायोमोलिक्यूल्स में आप पढ़ेंगे। तो इस प्रकार से एस्पेराजिन एक प्रकार का एमाइड है जो किससे प्राप्त हो रहा है? एस्पार्टिक एसिड से प्राप्त हो रहा है जब इसका एमिनेशन होता है। एस्पार्टिक एसिड एक प्रकार का एमिनो एसिड है और इसमें जब वन एक्स्ट्रा एमिनो ग्रुप आकर के अटैच हो जाता है तो ये किसमें चेंज हो जाता है? जब एक एमिनो ग्रुप इसमें अटैच हो जाएगा एक्स्ट्रा तो फिर ये चेंज हो जाता है एस्पेराजिन में। ठीक, दूसरा होता है glutamine. It is derived from, derived from the amino acid, derived from the amino acid glutamic acid. इस तरीके से यहां पर दो एमाइड बनते हैं। एक्सेस में जो एन एच टू होता है वो किसी एमिनो एसिड से अटैच होकर के एमाइड में कन्वर्ट हो जाता है। और ऐसे दो एमाइड इनके एग्जाम्पल यहाँ दिखाए गए हैं, एक इनमें से एस्पेराजिन है और दूसरा है ग्लूटामिन। ये दोनों जो है अपने अपने रिस्पेक्टिव एमिनो एसिड से प्राप्त होते हैं। इनमें एस्पेराजिन एस्पार्टिक एसिड से प्राप्त होता है और जो ग्लूटामिन होता है ये ग्लूटामेट से प्राप्त होता है, राइट। अब हम यहाँ पर एक बायोमोलिक्यूल और बनता है, वो सोयाबीन में है और उनको हम कहते हैं यूरिट्स। यूरिट्स जो होते हैं इसी प्रकार के होते हैं कंपाउंड्स जो कि नाइट्रोजन रिच होते हैं और प्लांट्स में स्टोर हो जाते हैं इन सोयाबीन प्लांट। यूरिट्स याद रखेंगे, which are the nitrogen rich compound. Are formed. ये भी एक प्रकार से नाइट्रोजन रिजर्व के रूप में काम करते हैं सोयाबीन प्लांट्स में। इस तरीके से जो Nitrogen Fixation होने के बाद अमोनिया जो बनी थी, इसका प्लांट के शरीर में किस प्रकार का यूज है ये हमने आपको एक्सप्लेन कर दिया। और इस तरीके से नाइट्रोजन मेटाबॉलिज्म की चर्चा हमने कर लिया है। ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है आपका, जिसका नाम है मिनरल मेटाबॉलिज्म।
इस पे हमने चर्चा कर लिया है कि नाइट्रोजन का फिक्सेशन किस प्रकार होता है, बायोलॉजिकल Nitrogen Fixation है क्या चीज़, उसकी मैकेनिज्म क्या है, सारी चीज़ों के बारे में चर्चा कर लिया है। और इस प्रकार से मिनरल न्यूट्रिशन इन प्लांट ये आपका ये चैप्टर ख़त्म हो गया पूरी तरह से, राइट। उम्मीद है कि आपको अच्छा लगा होगा, समझ में आ गया होगा ये सब। अगला चैप्टर जो हम अब डिस्कस करने चलेंगे वो फोटोसिंथेसिस है। अपने अगले वीडियो लेक्चर में हम आपको बताएंगे। आज के लिए इतना ही, ये चैप्टर ख़त्म हो गया है और अगले दिन हम आपको फोटोसिंथेसिस पर चर्चा करेंगे अगले वीडियो लेक्चर में अपने, ठीक। और इसको एंजॉय करिए। इसमें ये चैप्टर बहुत बड़ा भी नहीं था, बहुत छोटा भी नहीं और कॉन्सेप्चुअल था। सवाल इसके आते हैं, एक या दो क्वेश्चन मिलेंगे ज़रूर आपको। ये माइक्रोब्स के बारे में नाम पूछेंगे, कौन से माइक्रोब का क्या काम होता है, इस तरह का सवाल आपसे पूछेंगे। Nitrogen Fixation में लेग हीमोग्लोबिन का क्या रोल है, रूट नोड्यूल्स के बारे में क्वेश्चन पूछेंगे, ये सब रहेगा। तो चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, एक या दो क्वेश्चन आपको मिलेगा ज़रूरी है आपको, ठीक है। अगला चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है फोटोसिंथेसिस, जिस पर हम चर्चा करेंगे, ठीक है। एंजॉय करिए।